हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं workshop calculation and science से संबंधित वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, जो लोग ITI कर रहे हैं, फ़र्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चन आपको परीक्षाओं में देखने को मिलते हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा दोस्तों। और जो लोग इस तरह के क्वेश्चन प्राप्त करना चाहते हैं, नीचे जो आपको रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, इस पर क्लिक करके घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। और चलिए यहाँ पर हम क्वेश्चन शुरू करते हैं पहले तो। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ अपने हाथ से ही यह क्वेश्चन आपको बनाया है और इसमें आपको जो भी आपको बताए जाएंगे, इसमें जो मात्रक आता है, जो आपका पहला चैप्टर है इकाइयाँ, उससे संबंधित यहाँ पर आपको कुछ कवर किया गया है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिक्स प्रणाली में इकाइयों का संबंध, माइक्रोन अर्थात एक माइक्रोन बराबर कितना होता है, एक मिलीमीटर बराबर कितना होता है, सेंटीमीटर अर्थात एक सेंटीमीटर बराबर कितना होता है। इस तरह दोस्तों जितने भी आपकी इकाइयाँ होती है, जितने भी मात्रक होते हैं, मैंने यहाँ पर कवर किया है, जो कि आपको परीक्षा में इस तरह के यदि आपसे पूछ दिया जाए क्वेश्चन तो आप आसानी से लिख सकते हैं। और इससे संबंधित बहुत सारे सवाल भी पूछे जाते हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो के में आपको कवर कर दिया जाएगा और उसमें आपको सारे क्वेश्चन को बताए जाएंगे जिस तरह के क्वेश्चन आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा सा हो सकता है लंबा बन जाए तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ और आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इसमें आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मिलने वाली है। चलिए यहाँ पर हम शुरू करते हैं। पहले यहाँ पर मैट्रिक्स प्रणाली से इकाइयों के संबंध, यहाँ पर देख सकते हैं मोटी हेडिंग में मैंने पहले ही लिख दिया है। यहाँ पर देखिए माइक्रोन, एक माइक्रोन बराबर कितना होता है, तो ये आपका होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो एक एम एम होता है। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। मिलीमीटर अर्थात एक एम एम, ठीक है, एम एम को हम क्या कहते हैं, मिलीमीटर कहते हैं। तो एक एम एम बराबर तो ये आपका होता है एक हज़ार म्यू होता है। तो एक हज़ार यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर बराबर कितना, दस एम एम। तो डेकामीटर, एक डेकामीटर बराबर कितना, दस सेंटीमीटर। मीटर, तो एक मीटर बराबर कितना, दस डेकामीटर। और सेंटीमीटर में कहेंगे तो ये आपका हो जाएगा सौ सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं हम किलोमीटर, यहाँ पर लिखा गया है किलोमीटर, सभी को मालूम होना चाहिए, ये आप सबको इजी है, आसान आसान है ये। आपका एक किलोमीटर पर कितना होता है, एक हज़ार मीटर होता है। चलिए मात्रक और इकाइयाँ पर आते हैं। नेक्स्ट हमारा जो आए ये हमारा मात्रक की इकाइयाँ। चलिए यहाँ पर देखिए ग्राम एक के जी बराबर एक हज़ार एम जी, ठीक है। आगे बढ़िए किलोग्राम, तो एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम। यहाँ पर मीट्रिक टन में एक टन बराबर कितना है, एक हज़ार के जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लंबाई की इकाइयाँ, एक फुट, एक फुट बराबर कितना, बारह इंच, या हम बारह को इस तरह लिख सकते हैं तो ये आपका इंच पड़ा जाता है। ये मैंने कवर कर दिया ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। आगे लिखा गया एक गज, एक गज बराबर कितना, तीन फुट या तीन, और फुट के ऊपर हम यदि कवर करें तो यहाँ पर यदि इंच में दो किया जा रहा है तो फुट पे केवल आपका एक किया जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए एक गज बराबर कितना, तीन फुट होता है, ठीक है। एक फ्लॉक, जो आपका एक फ्लॉक होता है उसमें आपका 220 गज होता है। एक मील, चलिए नेक्स्ट आते हैं एक मील। एक मील बराबर कितना? आठ फ्लॉग, और इसको गज में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो आपका हो जाएगा सत्रह सौ साठ गज आ जाएगा, ठीक है। तो एक मील बराबर कितना गज? तो सत्रह सौ साठ गज। चलिए आगे हम बढ़ते हैं समय की इकाइयाँ। तो यहाँ पर सभी को मालूम है एक मिनट बराबर साठ सेकेंड होता है और साठ मिनट बराबर एक घंटा होता है। इजी है, मैंने कवर कर दिया ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए नेक्स्ट है आपका मात्रक की इकाइयाँ। एक औंस बराबर कितना? दस ग्राम होता है। एक पाउंड बराबर सोलह औंस होता है। एक क्वार्टर बराबर आपका अट्ठाईस पाउंड होता है और एक स्टैंड बराबर चार क्वार्टर होता है। एक टन बराबर बीस आपका हैंड्रवेट होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मैट्रिक्स से ब्रिटिश प्रणाली में इकाइयाँ। देखिए एक मिलीमीटर बराबर ये आपका हो जाता है जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच होता है। एक मिलीमीटर बराबर कितना इंच? तो जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच। आगे एक सेंटीमीटर, तो एक सेंटी बरा एक सेंटीमीटर बराबर कितना इंच? तो जीरो दशमलव तीन नौ तीन सात इंच, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक मीटर बराबर कितना इंच? तो उनतालीस दशमलव तीन सात इंच होता है। एक किलोमीटर बराबर कितना है आपका मील? तो जीरो दशमलव छः दो एक चार मील होता है। चलिए आगे हम आते हैं, यहाँ पर भार तौल की इकाइयाँ पे आते हैं। एक ग्राम बराबर कितना ग्रेन? तो ये आपका पंद्रह दशमलव चार तीन दो ग्रेन हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, एक किलोग्राम, तो एक किलोग्राम बराबर कितना पाउंड? तो ये दो दशमलव दो जीरो चार पाउंड हो जाता है। एक टन बराबर कितना पाउंड? तो बाईस सौ चालीस आपका पाउंड हो जाएगा। एक गैलन बराबर कितना पाउंड? तो ये आपका आपका दस पाउंड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ब्रिटिश से मैट्रिक्स प्रणाली में इकाइयाँ का रूपांतरण आप कैसे करेंगे? तो एक इंच बराबर कितना होता है? दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर, और यदि इसको एम एम में हम बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? पच्चीस दशमलव चार एम एम हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका एक फुट, तो एक फुट बराबर कितना मीटर? तो जीरो दशमलव तीन जीरो चार आठ मीटर होता है, और इसको जब सेंटीमीटर में बदलेंगे तो जीरो हट जाएगा और ये आपका दशमलव आगे आ जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा तीन जीरो चार आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, अर्थात तीस अड़तालीस आपका सेंटीमीटर हो जाएगा। आगे आते हैं, यहाँ पर एक गज, तो एक गज बराबर कितना मीटर? तो जीरो दशमलव नौ एक चार मीटर। आगे बढ़ते हैं, एक मील बराबर कितना किमी? तो ये आपका एक दशमलव छः जीरो किमी हो जाएगा। अब यहाँ पर आते हैं भार की इकाइयों का रूपांतर, अर्थात भार तौल से संबंधित यहाँ पर आपको सूत्र है। एक ग्रेन, एक ग्रेन बराबर कितना ग्राम? तो जीरो दशमलव जीरो छः चार आठ ग्राम। नेक्स्ट है आपका एक पाउंड, एक पाउंड बराबर कितना ग्राम? तो जीरो दशमलव चार पाँच तीन छः ग्राम। नेक्स्ट है एक टन, तो एक टन बराबर कितना किग्रा? तो ग्यारह सौ सॉरी एक हज़ार सोलह किग्रा। आगे आते हैं, एक टन, एक टन बराबर कितना मैट्रिक टन आपका हो जाएगा। ये दोस्त देखिए दोस्तों, ये जो आपका है ये आपका रूपांतरण है, अर्थात भार तोल से है आपका। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा एक टन बराबर एक दशमलव जीरो दो मीट्रिक टन में आपका आ जाएगा। एक लीटर, एक लीटर बराबर आपका एक हज़ार सेंटीमीटर सेल्सियस हो जाएगा आपका, ठीक है। ये आपका एक हज़ार सेंटीमीटर पे क्यूब पानी आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्षेत्रफल का मापन में आते हैं। यहाँ पर देखिए वर्ग सेंटीमीटर में, तो एक वर्ग सेंटीमीटर यहाँ पर आपका इकाइयाँ हो जाएगा, ये आपका चिन्ह है और ये आपका गुणांक है, ठीक है। तो कितना को कहते हैं, तो एक सेंटीमीटर को हम क्या लिखेंगे, एक सेंटीमीटर स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये आपका चिन्ह है, इस तरह हम लिखेंगे और यहाँ पर गुणांक क्या हो जाता है आपका सौ मिलीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ एक वर्ग से डे, डेसीमीटर बराबर, तो इसको हम इस तरह लिखेंगे, एक डी का और एम के स्क्वायर हो जाएगा, तो इसको हम लिखते हैं सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ पर देखिए एक वर्ग वर्ग मीटर तो को हम इस तरह लिखते हैं एक एम के स्क्वायर, और यहाँ पे इसको हम लिखेंगे सौ डेसीमीटर स्क्वायर, इसको गुणांक करेंगे तो। तो इस तरह दोस्तों इस यहाँ पर आप देख लीजिएगा, यहाँ पर वर्ग इंच है और यहाँ पर आपका वर्ग फुट है, वर्ग गज है, वर्ग सेंटीमीटर है, वर्ग मीटर है। नीचे आते हैं, यहाँ पर एक डेका मीटर बराबर कितना, तो दस मीटर, एक हेक्टा मीटर बराबर कितना, सौ मीटर, इसको आप ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, आयत का मापन। यहाँ पर इकाइयाँ, इसको चिन्ह है और ये आपका गुणांक है। यहाँ पर घन सेंटीमीटर को हम लिखेंगे इस तरह और इसका गुणांक होता है एक हज़ार एम एम क्यू, और ये घन सेंटीमीटर को हम इस तरह लिखेंगे एक, ये सॉरी ये घन डेसीमीटर है, ठीक है। तो इसको हम एक डी एम के क्यू लिखेंगे और यहाँ पर आपका आ जाएगा एक हज़ार सेंटीमीटर के क्यू हो जाएगा। ये आपकी मापन की इकाइयाँ आयतन में, इसको आप देख लीजिएगा। ये आपका जो क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपको परीक्षाओं में पूछे जाते हैं सूत्र के तौर पर और इसको आपको निकालना पड़ता है, ठीक है। मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बता दूंगा। ये आपका इकाइयाँ, चिन्ह और गुणांक है। ग्राम से यहाँ पर ग्राम इकाइयाँ है और ये आपका चिन्ह है और ये आपका गुणांक है, ठीक है। इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा ताकि आपको आसानी रहेगा याद करने में। यहाँ पर इकाइयों का अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में यहाँ पर है मात्रक है, ये आपका इकाई है और ये आपका चिन्ह है, ठीक है। इसको भी देख लीजिएगा, ये तो बहुत ही ईजी है। लंबाई को हम मीटर कहते हैं इकाई में और इसको चिन्ह एम से हम दर्शाते हैं और दरमियान का किलोग्राम और इसको हम केजी में करते हैं। ये तो आसान है, सबको मालूम ही होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए व्युत्पन्न इकाइयाँ जो है, क्षेत्रफल का मीटर स्क्वायर और इसको एम स्क्वायर से कहते हैं और आयतन का मीटर क्यूब होता है और इसको एम क्यूब कहते हैं। और ये आपका घनत्व होता है किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, इसको हम के जी बाई एम के क्यूब कहते हैं। और ये आपका वेग होगा मीटर प्रति सेकेंड होता है इसका, और एम बाई एस इसको कहते हैं, एस मतलब सेकेंड हो गया और एम मतलब मीटर आपका हो गया। तो इस तरह दोस्तों सभी आप याद कर लीजिएगा और इससे संबंधित मैं आपको क्वेश्चन भी बता दूंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसको ही आप ध्यान रखिएगा, जैसे डेसीमीटर तो टेन की पावर माइनस वन, सेंटी मतलब कि ten to power minus two, milli मतलब ten to power minus three और माइक्रो मतलब ten to power minus six, nano मतलब ten to power minus nine और पीको मतलब कि ten to power minus twelve, ठीक है। इसको आप ध्यान रखिएगा। इस तरह क्वेश्चन दोस्तों मैं आपको बताता जा रहा हूँ ताकि टॉपिक वाइज आप हर कोई क्वेश्चन आसानी से लगा पाते हैं जब आपको ये याद रहेगा तो। तो ये तो थी दोस्तों एक छोटी सी वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा। और इस तरह के क्वेश्चन यदि प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।